काला हिरन शिकार मामले में दोशी करार दिये गए बॉलेवड अभीनेता सिल्मान खान की अपील पर मंगलवार को जोदपुर सेशन कोर्ट में सुनवाई हुई सल्मान खान की इस याचिका पर कोर्ट में तीन घंटे तक सुनवाई चली आपको बता दे काला हिरन शिकार मामले में निचली अदालत ने सलमान को पांच साल जेल की सदा सुनाई थी निचली अदालत ने हम साथ साथ है फिल्म की शूटिंग के दौरान साल 1998 अक्टूबर में कांकडी गाउं में दो काला हिरन का शिकार करने के जुर्म में अभिनेता को गत 5 अपरेल को दोशी करार दिया था वो अभी जमानत पर बाहर हैं मामले में सलमान खान के साथ ही क लाकारों को बरी कर दिया गया है सलमान के वकीलों ने मंगलवार को जिला और सत्र अदालत के सामने दलील दी कि सामाण इस शाक्षिए के आधार पर सलमान को दोशी करार नहीं दिया जा सकता जिसे उनके खिलाफ शिकार के दो अन्य मामले में हाई कोट ने खारिज कर दिया था न्यायधिश चंदर कुमार सोंगरा किसम अक्ष तीन घंटे तक बहस चली और अगली सुनवाई तीन और चार अगस्त को होगी ब्यूरो रिपोर्ट पीएच बीसी न्यूज